Welcome to the channel students. तो आज हम इस वीडियो से स्टार्ट करने वाले हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का बहुत ही important topic, that is the D and F block elements. ठीक है, तो ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग चैप्टर है। इससे पहले आप लोगों ने इनऑर्गेनिक में से पी ब्लॉक एलिमेंट्स की पूरी स्टडी कर चुके हैं आप लोग। ठीक है, तो पी ब्लॉक एलिमेंट्स वाले चैप्टर से ये वाला चैप्टर कुछ हमारे लिए यहाँ पर इजी रहेगा। ठीक है, तो इसमें हम रीड करेंगे about the D block elements and the F block elements. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो से। ठीक है, तो ये है आपके सामने पीरियोडिक टेबल। ठीक है, तो पीरियोडिक टेबल में अगर आप लोग इसको अच्छे से यहाँ से ऑब्जर्व करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाता है that is the S block, जिसमें आते हैं ग्रुप नंबर वन एंड टू, और दूसरी साइड होता है पी ब्लॉक, ठीक है, जिसमें होते हैं group number thirteen to group number eighteen. तो ये दोनों की स्टडी हमारी ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है और इनके बीच रहता है d block. ठीक है, तो d block में क्या आते हैं, ग्रुप नंबर थर्ड से लेकर ग्रुप नंबर, अ, ट्वेल्व तक के एलिमेंट्स, और इनके नीचे ये दो यहाँ पर अलग सीरीज दी जाती हैं। ठीक है, और ये दोनों जो सीरीज है यहाँ पर दी हुई है नीचे, इनको हम बोलते हैं that is the F block. ठीक है, तो हमारी इस चैप्टर में, इस पूरी सीरीज में इन दोनों ब्लॉक्स की हमारी स्टडी होगी। जितने भी इनमें एलिमेंट्स आते हैं उनकी प्रॉपर्टीज क्या हैं वो सब कुछ हम यहाँ पर रीड करने वाले हैं, और जो कुछ एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा वो भी मैं आप लोगों को साथ में ही बताता जाऊंगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि d block elements क्या होते हैं। तो d block elements को एक नाम और दिया जाता है, that is called the, uh, transition elements. ठीक है, तो जिन एलिमेंट्स की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में लास्ट इलेक्ट्रॉन है वो एंटर करेगा in the d orbital of that atom, उनको हम क्या बोल देते हैं, d block elements. मतलब जब हम इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाएंगे तो लास्ट इलेक्ट्रॉन वो है जो यहाँ पर डी, जो यहाँ पर ऑर्बिटल्स होते हैं उनमें एंटर करेगा। So therefore these are called d block elements. और ये एस एंड पी ब्लॉक के बीच आता है ग्रुप नंबर थर्ड से लेकर ग्रुप नंबर, अ, ट्वेल्व। ऐसे ही जो यहाँ पर f block elements है इनका नाम क्या है, that is called, uh, that is called the inner transition elements. ठीक है, क्योंकि इनको हमने ये जो यहाँ पर ऊपर थे that is the, uh, transition elements, उनके बीच में से यहाँ से एक सीरीज उठाई गई है 58 से लेकर 71 वाले एलिमेंट्स, और यहाँ से फिर उठाए गए हैं, ठीक है ना, 90 से लेकर 103 तक के एलिमेंट, इसलिए इनका नाम क्या रख दिया गया है, that is the inner transition elements. इनमें क्या होगा, लास्ट इलेक्ट्रॉन जो है वो एंटर करेगा to the F orbitals of the atom, और इसमें दो सीरीज आती हैं, एक होती है फोर एफ वाली और एक होती है फाइव एफ वाली। इसमें फिल होंगे फोर एफ ऑर्बिटल्स, इसमें फिल होंगे फाइव एफ ऑर्बिटल्स, और ऊपर वाली सीरीज को हम नाम देते हैं that is the लैंथेनॉइड्स, और ये जो सीरीज है इनको हम नाम देते हैं दैट इज द एक्टिनॉइड्स। ठीक है, तो इन दोनों के बारे में हमारी पूरी स्टडी रहेगी। तो अब हम सबसे पहले शुरू करते हैं d block elements को, इसके बाद शुरू करेंगे f block elements को, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं d block elements को। तो सबसे पहले अगर आपसे कोई पूछे कि d block elements की डेफिनेशन क्या है, तो आप लोगों ने वो अच्छे से याद रखनी है। Definition of the transition elements, ठीक है। तो इसको कैसे हम डिफाइन कर सकते हैं कि those elements which have incompletely filled, या फिर हम इसे बोल सकते हैं partly filled d subshells in their ground state और in any of their oxidation state, ठीक है। इसका क्या मतलब है कि जो इनकी ग्राउंड स्टेट या फिर इनकी किसी भी ऑक्सीडेशन स्टेट में इनके पास incompletely filled d, d subshell होना चाहिए। अगर ऐसा है so therefore these are called the transition elements, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर हम इसकी कुछ यहाँ पर एग्जांपल्स करते हैं, ठीक है, तो एग्जांपल के लिए अगर हम यहाँ से चूज कर लेते हैं, आयरन को चूज कर लेते हैं, तो आयरन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 26, ठीक है। तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर आप लोग बनाएंगे तो आर्गन आएगी पहले, ठीक है, आर्गन तक यहाँ पर 18 इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं फिल, फिर आता है 4s और फिर फिल होगा यहाँ पर 3d, तो 4s में 2 इलेक्ट्रॉन रख देते हैं, ठीक है, 20 हो गए और बाकी के बचे 6 वो हम यहाँ पर डी में रख देंगे, तो ऐसे ये बन जाएगा। डी में जो है वो यहाँ पर लास्ट इलेक्ट्रॉन ऐड हुए हैं। आपको मैं बता दूं कि डी ऑर्बिटल में टोटल कितने इलेक्ट्रॉन एंटर कर सकते हैं, 10 एंटर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए ये जो है वो हमारा क्या बन जाएगा, ट्रांजिशन मेटल बन जाएगा या फिर एलिमेंट बन जाएगा। इनकी जर्नल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या रहती है, that is the N minus one D जो होगा सबशेल, मतलब देखिए यहाँ पर हमने इनर डी ऑर्बिटल्स को यूज करना है, उसमें कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, 1 टू 10, और बाद में जो एस होगा, ठीक है, सबशेल, उसमें इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं 1 टू 2, ठीक है। तो जैसे अगर हम एक और एग्जांपल यहाँ पर लेते हैं, कॉपर की एग्जांपल लेते हैं, कॉपर का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 29, उसकी क्या बनेगी, आर्गन, ठीक है, उसके पास 18 रहेंगे, और फिर आएगा 4s and फिर आएगा 3d। अब देखिए इसमें एक जो यहाँ पर आप लोग ये कह सकते हैं कि ये एक स्पेशल केस है। इसमें क्या होगा कि हम डी को रखते हैं इलेक्ट्रॉन 10, तो ये हो गए टोटल 28, और इसको रखते हैं 1, ठीक है, क्योंकि इसके साथ हमारा डी हो जाएगा कंप्लीटली फिल्ड, कंप्लीटली फिल्ड की स्टेबिलिटी होती है ज़्यादा, ठीक है। अब देखिए कॉपर के केस में क्या हुआ कि जो कॉपर है उसके पास डी जो सबशेल है that is a completely filled, but अगर हम कॉपर का यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट चेक करें कॉपर 2 पॉजिटिव में, तो क्या होगा, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से रिमूव करेंगे, एक तो एस में से जाएगा। जब आप लोगों ने इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करना है, ठीक है, इस बात का आप लोगों ने ख्याल रखना है, जैसे मुझे यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करना है, ठीक है, कॉपर में से। तो मैं सबसे पहले एस वाले इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करूँगा, तो एक इलेक्ट्रॉन ये गया और एक यहाँ से जाएगा, तो क्या बच जाएगा, ठीक है, तो आर्गन तो एज इट इज रहेगा, एक एस वाला इलेक्ट्रॉन चला गया तो डी में से एक चला गया तो ये बच गया डी नाइन, ठीक है। सो देयरफॉर इसके पास इनकम्प्लीटली फिल्ड डी सबशेल है, तो, तो ये हमारा d block एलिमेंट बन जाएगा, ठीक है। तो इसकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप लोगों ने याद रखनी है। तो इसके बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैं आप लोगों को यहाँ से बताता हूँ, ठीक है। तो इसके बाद हमारे पास और कुछ इंपॉर्टेंट आएँगे पॉइंट्स, दैट इज, इसको यहाँ से इरेज कर लें, ठीक है। तो ऐसे कुछ एग्जाम्पल्स आप लोगों ने अच्छे से साथ में ही याद रखनी है, ठीक है। सो, यही बात जो हमने अभी अभी यहाँ पर मैंने आपको एक्सप्लेन की थी कि कॉपर, सिल्वर एंड गोल्ड, इन सभी के पास क्या होते हैं, इनकी जो कॉमनली अकरिंग ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं उनमें इनके पास पार्टली डी सबशेल होते हैं, पार्टली फिल्ड डी सबशेल्स होते हैं। Therefore these are, therefore these are, uh, considered as the, uh, transition elements. जैसे मैंने आपको अभी बताया था कि कॉपर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में तो उसके पास होता है completely filled d orbital, but अगर हम उसकी यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िग, अ, अगर हम उसकी कोई ऑक्सीडेशन स्टेट चूज कर लेते हैं जैसे कि कॉपर टू पॉजिटिव, तो उसमें उसके पास कितने होंगे डी में इलेक्ट्रॉन्स नाइन। सो इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग कॉपर क्या बन जाएगा, ट्रांजिशन एलिमेंट। बट अगर हम बात करें जिंक, कैडमियम एंड मरकरी की, जो कि ग्रुप नंबर, अ, बारह के एलिमेंट्स हैं, ठीक है, तो इनके पास किसी भी ऑक्सीडेशन स्टेट में भी जो है वो पार्टली फिल्ड डी ऑर्बिटल्स बिल्कुल नहीं होते, इनके पास हमेशा ही फिल्ड डी ऑर्बिटल्स होते हैं। Therefore these are not, uh, transition elements, क्योंकि अगर हम जिंक की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाएँ तो वो क्या बनेगी, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है जिंक का, थर्टी, तो आर्गन तक आ जाएँगे एटीन, फिर आएँगे फोर एस में टू और डी में आ जाएँगे दस। तो अगर हम जिंक टू पॉजिटिव आयन भी यहाँ पर बनाते हैं तो एस वाले रिमूव करने हैं पहले, ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। तो आर्गन एज इट इज रहेगा, तो डी में कितने इलेक्ट्रॉन बच जाएँगे दस, ठीक है। तो फिर भी इसके पास क्या रहेगा, फिल्ड डी ऑर्बिटल, इसलिए जो ये है, अ, ये जो एलिमेंट्स होंगे ग्रुप नंबर बारह के सभी, zinc, cadmium and the mercury, these are not, uh, these are not, uh, transition elements. But इनकी स्टडी d block में ही होती है, क्योंकि ये इन सभी सीरीज के यहाँ पर एंड मेंबर्स होते हैं, तो फिर इसलिए इनकी स्टडी d block में ही हो जाती है, ठीक है। ये बात आप लोगों ने याद रखनी है, क्लियर है। इसके अलावा d block एलिमेंट्स का नाम हमने रखा है, ट्रांजिशन एलिमेंट्स ये क्यों रखा गया है? बिकॉज़ जो इनकी पोजीशन है वो है between the S and P block elements. अब देखिए एस ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं? मोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ठीक है, और पी ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं? लीस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव, ठीक है। और एस और पी के बीच का जो चेंज शो करते हैं ये, इसलिए इनको हम बोल देते हैं ट्रांजिशन, मतलब चेंज, इसलिए इनका ये नाम रखा गया है। तो ये सभी पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए हैं ये आपको एग्जाम में डायरेक्टली ही पूछे जाते हैं कि why copper, silver and gold are transition elements, तो आप लोग इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। Why zinc, cadmium and mercury are not, ये भी आप लोग एक्सप्लेन कर सकते हैं। And why D block elements called the transition elements. तो ये सभी पॉइंट्स आपको डायरेक्टली एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अलावा इनकी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है। तो इसके आगे चलते हैं। इसके बाद है अगर हमें इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को सोल्व करना है तो मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा, उसके साथ आप लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को ईजिली सोल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो पहले तो जो हमारी अ, सबसे पहली सीरीज है that is the first series, इसमें कौन से ऑर्बिटल्स फिल होंगे वो आप लोगों ने याद रखने हैं, three D and four S, ठीक है। तो इसमें ये कौन सी सीरीज बन जाएगी, that is the three D series, फिर बन जाएगी फोर डी सीरीज, और जो थर्ड है इसमें फिल होंगे फाइव डी, ठीक है। तो फाइव डी है तो इसमें फिर हमारे पास फाइव डी और सिक्स एस के साथ फोर एफ ऑर्बिटल्स भी फिल हो जाएंगे। तो इसमें एफ भी फिल होता है और इसमें ऐसे ही ये हमारी बनेगी सिक्स डी सीरीज, तो इसमें भी एफ ऑर्बिटल्स फिल होते हैं फाइव एफ वाले, ठीक है। तो ये बातें आप लोगों को सबसे पहले याद रखिए। अब देखिए अगर मान लीजिए मैं आपको कोई भी जनरल एग्जांपल बताता हूँ, दैट इज दी कॉपर हमने बनाना है, ठीक है, सॉरी कोबाल्ट बनाना है। कोबाल्ट का एटॉमिक नंबर पहले आपको याद रखने होंगे 27। तो इससे पहले जो आपकी यहाँ पर नोबल गैस आती है वो आपको याद होनी चाहिए। इससे पहले कौन सी आएगी noble gas, that is the argon, उसका एटॉमिक नंबर 18 होता है। उसके बाद आप लोगों ने याद रखना है कि कौन से दो ऑर्बिटल फिल करने हैं, four S and three D, ठीक है। अब एटॉमिक नंबर है 27, 18 इलेक्ट्रॉन यहाँ पर फिल हो गए, कितने बचे, 9 बच गए। अब 9 में से 2 यहाँ पर आएंगे, 7 यहाँ पर रख देंगे। ऐसे आप इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बना सकते हैं, ठीक है। कोई भी और हम यहाँ से चूज करते हैं, जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ से चूज कर लेते हैं जिरकोनियम, ठीक है। तो जिरकोनियम का एटॉमिक नंबर आपको याद रखना होगा, जिरकोनियम का एटॉमिक नंबर कितना है, 40 है। वैसे आपको मोस्टली ये जो सीरीज है हमारी सबसे पहले वाली, इसके बारे में ही पूछा जाता है, तो ये आप लोगों ने जरूर सभी याद रख लेनी है। अब इससे पहले जो हमारी आएगी नोबल गैस, आर्गन के बाद कौन सी आती है, दैट इज द क्रिप्टन, ठीक है। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, 36। अब बाकी के तो सिर्फ 4 इलेक्ट्रॉन बचे, इसमें कौन से फिल होंगे, फाइव एस एंड फोर, ठीक है। अब दो इलेक्ट्रॉन एस में और दो इलेक्ट्रॉन डी में, तो ऐसे आप इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बना सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे आप इनमें से किसी की भी बना लें, ठीक है। इस ऐसे ही आगे अगर हम देखेंगे क्रिप्टन के बाद कौन सी गैस आएगी, दैट इज दी जीनोन आ जाएगी, उसका होता है 54 एटॉमिक नंबर। यहाँ से आप लोग कोई भी एग्जांपल, जैसे हम ये चूज कर लेते हैं, डब्ल्यू कौन सा एलिमेंट है, दैट इज दी टंगस्टन, इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है 74, ठीक है। तो 54 तो यहाँ पर आ गए, ठीक है। अब इसमें आप लोगों ने क्या याद रखना है, ये हमारी सीरीज है 5D वाली। अब 5D वाले में 4F भी पहले आपका फिल होकर आएगा, ठीक है। तो 5D में पहले फिल होगा 4F, 6S and 5D, ठीक है। अब देखिए 14 इलेक्ट्रॉन तो ये रख लेगा अपने पास, ठीक है। तो हमारे पास टोटल कितने बचे थे, 20 बचे थे इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, क्योंकि 54 यहाँ पर हो गए, टोटल थे 74, तो 14 इसलिए रख लिए, कितने बचे बाकी के 6, 6 में से 2 एस के और 4 एस के, ठीक है। तो ऐसे आप लोग किसी की भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सोल्व कर पाएंगे, बिल्कुल इजी काम है, ये आप लोगों ने याद रखना है। एक पॉइंट तो ये हो गया, ठीक है, मैंने आपको दो तीन एग्जांपल्स बता दी हैं, ठीक है। तो अब दूसरी बात क्या है, दूसरी बात आप लोगों ने अब ध्यान से सुननी है। ये मैंने यहाँ पर नीचे वो सभी एलिमेंट्स के नाम आपको बताए हैं जिनमें के एस में एक इलेक्ट्रॉन फिल करना है, ठीक है। एस में एक आप लोगों ने इलेक्ट्रॉन फिल करना है। अगर हम यहाँ पर देखें तो आप लोग ऐसे इनको राउंड कर लें, जैसे कि सबसे पहली सीरीज में कौन-कौन है, क्रोमियम है, ठीक है, और उसके अलावा क्रोमियम के अलावा यहाँ पर आएगा कोबाल्ट। इन दोनों में आपने एस में एक इलेक्ट्रॉन फिल करना है। ऐसे ही यहाँ पर आएगा सिल्वर, फिर आएगा यहाँ पर आर एच, ठीक है, फिर आर यू, फिर टी सी एलिमेंट है, फिर आएगा मोलिब्डेनियम, ऐसे ही ये वाला एलिमेंट आ जाएगा नियोबियम, ठीक है। तो इन सभी में आप लोगों ने क्या करना है कि एस में एक इलेक्ट्रॉन फिल करना है, ठीक है। ऐसे ही जो हमारी ये वाली सीरीज है इसमें ये दोनों है, प्लेटिनम है, गोल्ड है, ये तो वह, ये एलिमेंट्स तो वैसे भी इंपॉर्टेंट हैं, ये आप लोगों ने वैसे भी याद रखने ही हैं, ठीक है। तो इसमें सिर्फ एक ही है। तो ये सभी एलिमेंट्स जो हैं इनमें एस में एक इलेक्ट्रॉन फिल होता है, ठीक है। तो बाकी सभी आप लोगों ने डी में ऐड कर देने। इसमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है दैट इज दी क्रोमियम याद रख लें, कोबाल्ट याद रख लें, ठीक है, सिल्वर याद रख लें, टीसी वाला भी इंपॉर्टेंट है ये भी याद रख लेना, मोलिब्डेनियम, ठीक है, और यहाँ से प्लेटिनम एंड गोल्ड, ठीक है। ये आप लोगों ने छः सात एलिमेंट सिर्फ याद रख लेने हैं, बाकी सभी में एस में आप लोगों ने दो ऐड करने हैं। और एक और इंपॉर्टेंट है दैट इज दी पैलेडियम। पैलेडियम में क्या है कि एस में जीरो इलेक्ट्रॉन, ये भी आप लोग याद रख लें क्योंकि डी यहाँ पर क्या हो गया कंप्लीटली फिल्ड। अब देखिए जो यहाँ पर एन माइनस वन डी होता है सबशेल यानी कि इनर डी ऑर्बिटल, और जो एन एस होता है, इन दोनों की एनर्जी में काफी जो आप लोग कह सकते हैं कि स्मॉल डिफरेंस होता है, इसलिए इलेक्ट्रॉन्स एक्सचेंज होते रहते हैं, ठीक है। इसलिए ऐसी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमें जो है वो यहाँ पर स्पेशल केसेस हैं वो याद रखने पड़ते हैं, ठीक है।
क्लियर है? तो ये इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में है, जो आप लोगों ने अच्छे से इसको याद रख लेना है, ठीक है, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछी जाती है। मेनली जो आपकी है थ्री डी सीरीज, इसके बारे में ही पूछा जाएगा। इसके एलिमेंट्स को याद रखने का भी एक हमारे पास, अ, शॉर्टकट है, वो मैं आपको बता देता हूँ। वो आप लोग अगर याद कर लेंगे तो सभी एलिमेंट आपको याद हो जाएंगे। तो इसकी जो सबसे पहली सीरीज है ये आप लोग कैसे याद रख सकते हैं, दैट इज, अ, यहाँ पर है सबसे पहला एलिमेंट स्कैंडियम, फिर आता है यहाँ पर titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, ठीक है। इसको याद रखने के लिए Sachin Tendulkar very crazy man, यहाँ पर आयरन को निकल कहे, कॉपर को जिंक, ठीक है। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं, रिपीट कर लेना। तो इसके साथ आपको ये सबसे पहली सीरीज जो है वो याद हो जाएगी, इसमें से ही मोस्टली आपको प्रॉब्लम्स जो हैं वो पूछी जाएंगी, ठीक है। तो ये थी इन सभी की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो आगे चलते हैं, इनकी कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में बात करते हैं। अब देखिए हमने अभी अभी क्या है यहाँ पर ऑब्जर्व किया कि इनके पास पार्टली फिल्ड डी ऑर्बिटल्स होते हैं, ठीक है। उसी के कारण ही इनको हम क्या नाम देते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट्स। हमने डिफाइन ही ऐसे किए हैं कि जिनके पास पार्टली फिल्ड डी ऑर्बिटल्स हों। अब देखिए पार्टली फिल्ड डी ऑर्बिटल्स के साथ क्या होता है कि जो यहाँ पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वैलेंस शेल के यानी कि एनएस के, उनके साथ साथ सभी रिएक्शंस में इनर डी जो ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स हैं वो भी साथ में ही पार्ट लेते हैं। इसके साथ इन, इनमें कुछ यूनिक प्रॉपर्टीज आती हैं, वो हम यहाँ पर अब एक्सप्लेन करेंगे, जैसे कि display of variety of the oxidation state. इनके पास एक से ज़्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट्स होती हैं, ठीक है। जैसे आप लोगों ने सुना होगा कि आयरन की दो ऑक्सीडेशन स्टेट होती हैं, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जिनमें के बहुत सारी ऑक्सीडेशन स्टेट्स यहाँ पर शो की जाती हैं। इसके अलावा these form the, these form the coloured ions. इनके मोस्टली जो आयंस बनते हैं वो क्या होते हैं, कलर्ड होते हैं। मतलब इनके आपको जितने भी कंपाउंड्स देखने को मिलेंगे वो सभी यहाँ पर आपको क्या मिलेंगे, दैट इज द कलर्ड मिलेंगे। जैसे कि, कॉपर सल्फेट ब्लू होता है, ऐसे यहाँ पर आयरन सल्फेट ग्रीन होता है, ऐसे इन सभी के यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट शो होते हैं कलर्स। कॉम्प्लेक्स फॉर्म करते हैं, ये सभी कॉम्प्लेक्स फॉर्म कर सकते हैं। इनमें, अ, शो होती हैं कैटालाइटिक प्रॉपर्टीज। हम इन सभी एलिमेंट्स को यूज कर सकते हैं एज ए, कैटलिस्ट यूज कर सकते हैं, ठीक है। इनमें आप लोगों को, अ, पैरामैग्नेटिक बिहेवियर देखने को मिलता है, ठीक है। और ये सभी इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स बनाते हैं, जो कि आप लोगों ने सॉलिड स्टेट में रीड किया होगा, इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स ये सभी बनाते हैं। तो ये सभी इनमें कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज हैं, इन पर ही बेस्ड हमारी इससे आगे की सभी स्टडी रहने वाली है। तो आगे हम पूरी जो हमारी सीरीज होगी उसमें हम इन सभी प्रॉपर्टीज को ही वन बाय वन यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाले हैं, ठीक है। क्लियर है?